Welcome back guys. Last lectures के अंदर हमने लूप्स को अंडरस्टैंड किया था, जैसे कि while loop, do while loop and for loop. Next हम करने वाले हैं Arrays को। अब Arrays को अंडरस्टैंड करने के लिए जो लूप्स का कंसेप्ट होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने लूप्स के लेक्चर्स नहीं देखे, आप प्लीज़ हमारे लास्ट सीरीज़ जो है उसको लाजमी फॉलो करें और लूप्स की अंडरस्टैंडिंग करने के बाद आप Arrays को अंडरस्टैंड कर पाएंगे। चलें स्टार्ट करते हैं। Arrays है क्या? बेसिकली Arrays का जो कंसेप्ट है ये एक तरह के क्या है, डेटा स्ट्रक्चर है। डेटा स्ट्रक्चर्स क्या होता है, जिसके अंदर हम डाटा को स्ट्रक्चर कर रहे होते हैं। आपको एग्जांपल देता हूँ, जिस तरह हमारी एक फ़ोन डायरेक्टरी है जिसमें कंटेक्ट्स पड़े होते हैं। अब वो पूरे एक डेटा स्ट्रक्चर की फॉर्म में पड़ा होता है। किस तरह देखें, हमारा एक सपोज़ आपने एक नंबर है, उस ए के नेम से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, उसको ए के नेम स्टार्ट से आपने सेव किया हुआ है, ठीक है, एक बी के नेम से स्टार्ट किया हुआ है और दूसरा सी के नाम से सेव सेव किया हुआ है। तो अब क्या है कि ये सारे क्या हैं, आप जब कंटेक्ट्स ओपन करते हैं ना, वो एक तरतीब सा शो हो रहे होते हैं आपको। सपोज असेंडिंग ऑर्डर में देखें तो अगर ए के जो नेम से स्टार्ट हो रहे होंगे वो सबसे पहले आ रहे होंगे, बी के सेकंड और सी के थर्ड पे। इस तरह पूरी सीरीज़ बनी होती है। तो ये क्या है, डाटा एक स्ट्रक्चर पड़ा होता है, ठीक है, अलाइंड पड़ा होता है। तो Arrays क्या करता है, Arrays भी एक तरह के डाटा स्ट्रक्चर्स ही है जो कि फिक्स साइज़ की होती है, ठीक है। फिक्स साइज़ मीन के इसको हम एक फिक्स साइज़ कह सकते हैं, मतलब इसके अंदर सिर्फ दस वैल्यूज़ आ सकती हैं। हम कह दें या जितना साइज़ हम देंगे उसको डिक्लेयर करेंगे उतना ही साइज़ के उसके अंदर डाटा आएगा, और जिस टाइप का डाटा देंगे उसी ही टाइप का हम डाटा उसके अंदर स्टोर करवाएंगे। तो ये क्या होता है, हमारे पास कंटीजियस मेमोरी लोकेशंस इसके अंदर होती हैं। मीन इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि इसके अंदर सपोज़ हमारे पास एक अरे है, अरे का मैं आपको फॉर्मूला बता देता हूँ। इस तरह सपोज़ हम बना लेते हैं अरे, ये अरे बन गई। इसके अंदर सपोज़ हमारी ये इस तरह वैल्यूज़ पड़ी हुई हैं, ठीक है, ब्लॉक्स। अब ये वन है, यहाँ सपोज़ फोर पड़ा हुआ है, यहाँ सपोज सिक्स पड़ा हुआ है, यहाँ नाइन पड़ा हुआ है, ठीक है। जो Arrays है ना हमेशा ज़ीरो इंडेक्स से स्टार्ट होती हैं। तो ये जो वैल्यू वन है ना ये ज़ीरो इंडेक्स पे पड़ी हुई है, जो फोर है वो वन इंडेक्स पे पड़ी हुई है, जो सिक्स है वो टू इंडेक्स पे पड़ी हुई है, जो नाइन है वो थ्री इंडेक्स पड़ी होती है। इसके अंदर बेसिकली इंडेक्सिंग यूज़ हो रही होती है। तो इंडेक्सिंग को आपने लाजमी अंडरस्टैंड करना है, इंडेक्सिंग है क्या, आपने इसके अंदर कंफ्यूज नहीं हो जाना। ये ऊपर जो मैंने वैल्यूज़ दी हैं ये इसके इंडेक्सीज हैं, ठीक है, नीचे वाली इसकी क्या है, वैल्यूज़ हैं। आप इंडेक्स के थ्रू Arrays को हैंडल कर रहे होते हैं, तो इसका आपको कंसेप्ट होना ज़रूरी है। अब नेक्स्ट हम मूव करते हैं इसकी एग्जांपल के ऊपर। इसकी हम प्रैक्टिस भी करेंगे डेव C++ के ऊपर, इसके मल्टीपल कोड्स करेंगे हम, स्ट्रिंग टाइप की, इंटीजर्स टाइप की Arrays को हैंडल करेंगे। इसके अंदर हम वाइल लूप के थ्रू भी एग्जांपल चेक करेंगे, फॉर लूप के थ्रू भी चेक करेंगे, क्योंकि आपके पास Arrays है ना, Arrays सेट ऑफ वैल्यूज़ पड़ी हुई हैं आपको किसी एक टाइप की, सपोज इंटीजर्स टाइप की या स्ट्रिंग टाइप की हैं, अब उसको आपने रिट्रीव भी करना है, सेव भी करना है, तो उसके लिए आपके पास क्या होगा, लूप्स यूज़ होंगी Arrays के अंदर। Arrays के अंदर लूप्स ही यूज़ होती हैं, ठीक है। याद रखना है कभी भी अरे को आपने हैंडल करना है, प्रिंट करना है या उसके अंदर वैल्यू सेव करवानी है तो आप लूप्स का, लूप्स का यूज़ करेंगे। अब देखें यहाँ पे एक प्रोग्राम दिया हुआ है सिंपल सा, मेन का मेथड है। मेन के मेथड के अंदर यहाँ पे एक माई अरे के नेम से एक अरे ले ली गई। अब अरे का साइज़ यहाँ डिक्लेयर कर दिया गया। साइज़ क्या है, फाइव। अरे का साइज़ फाइव होगा और उसके अंदर सिर्फ फाइव वैल्यू स्टोर हो सकेंगी। इसके अंदर आप अगर सिक्स वैल्यू स्टोर करवाएंगे तो इसके ऊपर एक्सेप्शन आ जाएगी, एरर आ जाएगा, फाइव से ज़्यादा वैल्यू स्टोर नहीं कर पाएगा, ठीक है। अब ये क्या है, ये क्या चीज़ है, ये क्या है, डेटा टाइप्स। मीन कि इसके अंदर किस टाइप की वैल्यूज़ होंगी, इंटीजर्स टाइप की। इंटीजर वन टू थ्री फोर फाइव ये इंटीजर्स हैं। इसकी मैं फ्लोट करता तो float suppose one point, one point six और कोमा लगा के टू पॉइंट नाइन समथिंग इस तरह वैल्यूज़ वो क्या आती हैं, फ्लोट आती हैं। अगर मैं इसको डबल कोट्स में लिखता तो वो हमारे पास स्ट्रिंग वैल्यूज़ उसके अंदर होती, तो यहाँ पे फिर मुझे स्ट्रिंग लिखना पड़ता है इंट की जगह। ये टाइप्स ऑफ डेटा। आगे नेक्स्ट ये फाइव वैल्यूज़ दी हुई हैं, ये फाइव ही इसके अंदर हम स्टोर कर सकते हैं। ये इस आगे हमने इसको इनिशियलाइज किया, वैसे कहते हैं इनिशियलाइजेशन ऑफ एन अरे, यहाँ पे इनिशियलाइज किया हमने अरे को। अब नीचे क्या हो रहा है, सी आउट और सी इन का पता होगा C++ के अंदर क्या होता है। सी आउट किसी भी वैल्यू को प्रिंट करने के लिए और सी इन वैल्यू को इनपुट लेने के लिए। तो इसके अंदर क्या है, इंडेक्सेस को हम प्रिंट कर रहे हैं। माई अरे, ये अरे का सेम नेम यूज़ किया, ठीक है। इसके ये इसके अंदर हमारे पास इस अरे के अंदर ये पूरी वैल्यू स्टोर हुई है, ये सारी वैल्यू स्टोर हुई हैं। जो हमारे पास वन है ना, ये वन, ये जीरो इंडेक्स के ऊपर है। जो टू है ये हमारे पास वन इंडेक्स के ऊपर है। जो थ्री है ये हमारे पास किस पे है, टू इंडेक्स के ऊपर है। जो फोर है ये हमारे पास पड़ा हुआ है थ्री इंडेक्स के ऊपर। जो फाइव है ये पड़ा हुआ है हमारे पास फोर इंडेक्स के ऊपर, ठीक है। मीन के आपने टोटल वैल्यूज़ काउंट कर लेनी है, उससे एक कम आपने वैल्यूज़ लेके चलनी है। कम क्यों? क्योंकि यहाँ पे जीरो से इंडेक्स स्टार्ट हो रहा है ना, आप जीरो से इंडेक्सिंग कर रहे हो तो जीरो पे चेक करोगे जीरो इंडेक्स पे वैल्यू क्या पड़ी हुई है। जब आप ये सी आउट करोगे ना तो आप गेस करें कौन सी वैल्यू प्रिंट होगी, ठीक है। आगे आपको बताया हुआ है वन, ठीक है, क्योंकि जीरो इंडेक्स पे वन वैल्यू पड़ी हुई तो वन प्रिंट होगी। अगर आप सी आउट करेंगे आउटपुट थ्री, तो थ्री इंडेक्स पे कौन सी वैल्यू, सॉरी टू इंडेक्स के ऊपर वैल्यू कौन सी पड़ी हुई है, ये, ये टू इंडेक्स दिया हुआ है यहाँ पे, तो वो क्या पड़ी हुई है, थ्री, ठीक है। तो ये हमारे पास थी सिंपल सी एग्जांपल। अब हम चलते हैं डेव C++ के ऊपर, उधर हम करते हैं इसको हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस करते हैं इसका Arrays का। चलें वहाँ चलते हैं। तो जी गाइज अब हम आ चुके हैं डेव C++ पे। अब इधर मैंने वो प्रोग्राम कॉपी पेस्ट किया, ऊपर हम मैंने इसकी नेम स्पेसेस दे दी, ठीक है, जो आपने देनी होती है यहाँ पे एज यूजुअल। तो int main method, main method मैंने इधर लिख लिया, मेन मेथड का आपको मैं रिवाइज करवा दूँ, ये हमारे पास एंट्री पॉइंट होता है, हम काफ़ी वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। अगर नहीं पता तो मैं इसको दोबारा एलेबोरेट कर दूंगा। अच्छा, नेक्स्ट क्या है हमारे पास, वही सेम एग्जांपल। अब इसको पहले रन कर लेते हैं, देन हम कंपाइल करेंगे। सबसे पहले कंपाइल करने के बाद इसको रन करेंगे और रन करेंगे, चेक करेंगे वहाँ पर आउटपुट क्या आ रही है। ये देखिए मैं इसको लार्ज करके दिखा रहा हूँ, यहाँ वन आ रहा है और यहाँ क्या आ रहा है, थ्री आ रहा है। यही है ना, हमारे पास जीरो इंडेक्स के ऊपर वन पड़ा हुआ है और टू इंडेक्स के ऊपर क्या पड़ा हुआ है, थ्री पड़ा हुआ है। इस तरह वाली हमारे पास प्रिंट हो रही हैं। अब इसके बाद एक चीज़ ये है, मैं लेट्स सपोज, लेट्स सपोज मैं ये चाह रहा हूँ कि मैं क्या करूँ, इस वैल्यू को रिप्लेस कर दूँ टेन के साथ। लेट्स सपोज मैं करता हूँ क्या, मैं कहता हूँ मैंने क्या जनाब थ्री जो है ना हमारे पास, इसको मैंने कर देना है रिप्लेस, रिप्लेस कर देना है टेन के साथ। तो मैं देखूंगा पहले कि अब मेरे पास थ्री का इंडेक्स क्या है। इंडेक्स का थ्री, थ्री का इंडेक्स हमारे पास बनता है टू, क्योंकि वन जो है जीरो इंडेक्स से पड़ा है, टू वन इंडेक्स पड़ा है, थ्री हमारे पास three index sorry two index से पड़ा हुआ है। तो टू इंडेक्स यहाँ लगाऊंगा मैं, ठीक है, और इसके ऊपर मैं कर दूंगा इस तरह इक्वल, ठीक है। अब इसमें मैं इक्वल करके टेन कर रहा हूँ, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है इस अरे के टू इंडेक्स के ऊपर टेन की वैल्यू जाके सेव हो जाएगी, उसको रिप्लेस कर देगी। अब हमने इसको चेक करना है तो कैसे चेक कर सकते हैं, मैं सिंपली एक लाइन कॉपी करता हूँ यहाँ से यहाँ तक, ताकि मैं टाइम आपका ज़्यादा ना ले सकूँ। यहाँ ता-, यहाँ पे ये किया, अब टू इंडेक्स को दोबारा प्रिंट करते हैं, ठीक है। दोबारा प्रिंट करने के लिए मैं यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे ना, आ, कर देता हूँ, साथ स्ट्रिंग अपेंड कर देता हूँ ताकि कन्फ्यूजन ना हो। Updated, updated value of index two, ठीक है, मैंने ये की चीज़ की और इसके आगे मैं नेक्स्ट क्या कर देता हूँ, इसको मैं इस तरह कर देता हूँ, ठीक है। ये अपडेटेड वैल्यू आ गई और इसको एज इट इज़ मैं कॉपी करता हूँ। कॉपी करके मैं क्या करता हूँ, उसके नेक्स्ट जो है हमारे पास जो ओल्ड वैल्यू थी उसके ऊपर मैं लिख देता हूँ इस तरह, ठीक है। यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ ताकि मैं यहाँ पे उसको हाईलाइट कर सकूँ। तो ओल्ड वैल्यू, ठीक है, old value of index two, वो ऊपर आ गई, ये नीचे आ गई वैल्यू। अब इसको हम करते हैं प्रिंट, लेट्स चेक क्या होता है। पहले कंपाइल करेंगे एंड देन रन करेंगे। अब चेक करें इसके अंदर ओल्ड वैल्यू हमारे पास क्या थी, थ्री थी। इसको क्योंकि यहाँ ओल्ड थ्री क्यों आया, हमने रिप्लेस करने से पहले ही उसको प्रिंट आउट कर दिया, देन हम उसको क्या कर रहे हैं, आगे नेक्स्ट इंडेक्स टू कर रहे हैं, ठीक है, नेक्स्ट रिप्लेस करने के बाद प्रिंट कर रहे हैं। जी गाइस, यहाँ पे अब ये वीडियोस थोड़ी लंबी हो सकती है, मैं साथ बता दूं पहले ही, आप कंफ्यूज ना हो जाइए। अगर आपने फुली अंडरस्टैंड करना है Arrays को तो आप प्लीज़ पूरी वीडियोस देखें, आपको समझ आ जाएगी। तो ये, ये चीज़ सिंपल सी एग्जांपल थी, आपको अंडरस्टैंड हो चुकी होगी। अगर नहीं समझ आई तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तो ये वीडियो ये यहाँ तक हो गया। अब नेक्स्ट चलते हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास जो प्रोसीजर है वो है, हमने अब अरे को सिंगल सिंगल वैल्यू करके प्रिंट कर रहे हैं। अब अरे के अंदर तो तमाम की तमाम फाइव वैल्यूज़ पड़ी हैं, इसको अब हम करना क्या, अब हम करना चाह रहे हैं जनाब इसको प्रिंट, तो प्रिंट आउट कैसे करते हैं। अब मैं नीचे करता हूँ, यहाँ पे कमेंट करता हूँ। हम ये आपको पता है आप कमेंट किस तरह करते हैं, कमेंट करते हैं now print the values of array, ठीक है। अब इसकी वैल्यूज़ प्रिंट करते हैं। प्रिंट किस तरह करते होते हैं, प्रिंट के लिए हम फॉर लूप लगा रहे हैं, ठीक है, आपने देखनी है इसको गौर से। अब यहाँ पे मैं किया int, int I is equal to कर देता हूँ मैं ज़ीरो। ज़ीरो क्यों करते होते हैं हम, ज़ीरो इंडेक्स से स्टार्ट करने वाले हैं इसको, और इसको मैं स्मॉलर देन फाइव क्यों कर रहा हूँ, मैं आप ये भी चीज़ आपसे अभी पूछना चाह रहा हूँ, आप सोच लें पहले मैं टाइप कर लूँ उसके बाद आपसे मैं बैक आता हूँ। ये देखें, अब यहाँ पे मैंने ये चीज़ टाइप किया, क्यों टाइप किया, देखें इंडेक्स आई मैंने ले लिया, सपोज कर लिया आई इंडेक्स है, ठीक है, उसको आई के नाम दे दिया, जीरो से स्टार्ट करेंगे। आई स्मॉलर देन फाइव इसलिए रखा क्योंकि हमारे अरे का साइज़ क्या है, फाइव है, फाइव है तो ये फोर तक जाएगा ना, फ-, अ, अ, zero one two three four, four तक काउंट करिए, फाइव वैल्यूज़ बन जाती हैं। हमने जीरो इंडेक्स से स्टार्ट करके फोर तक जाना है, स्मॉलर देन फाइव मतलब फोर तक जाए, फाइव टच नहीं करना चाहिए, फाइव टच किया तो आउट ऑफ द बाउंड हो जाएगा, इंडेक्स एक्सीड कर जाएगा, क्योंकि इंडेक्स की वैल्यूज ही फाइव है तो ज-, फोर इंडेक्स तक जाएगा, सिक्स वैल्यूज़ होती हैं तो फाइव इंडेक्स तक जाते हैं हम, ठीक है, क्योंकि एक कम आपने देखना होता है। तो अब मैं यहाँ पे सपोज मैं वैल्यू सपोज सी आउट में कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, तो यहाँ पे मैं आके इसको कॉपी करता हूँ और इधर आके नेक्स्ट में प्रिंट करता हूँ। यहाँ पे लाया मैं इसको, मैं पेस्ट किया। अब मैं यहाँ पे ये वैल्यू लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं सिंपल एक स्पेस दे देता हूँ, ये मैं ऐसे स्पेस दे रहा हूँ ताकि आपको पता चले ये मैं स्पेस है। यहाँ पे मैं इसको एक, आ, सेमी कॉलन लगा रहा हूँ। अब मैं स्प-, सेव करके इसको कंपाइल करता हूँ, कंपाइल करके चेक करता हूँ एरर तो नहीं है, नहीं कोई एरर नहीं है। इसको रन किया, आप चेक करते हैं, देखें अब इसके अंदर आपको पता चल रहा होगा। अब देखें इसके अंदर वैल्यू क्या आ रही है, one two ten four five ये आ रही है। अब हम चेक करना चाह रहे हैं टू, ये जो हमने अपडेट किया है इस अपडेट से पहले अरे कैसी हमें नज़र आ रही थी, तो इसको कॉपी कर लेंगे सेम एज इट इज़, और इससे पहले हम इसको यहाँ पे आके पेस्ट कर देते हैं और यहाँ पे पेस्ट करने के बाद इसको इस तरह कर देंगे, सेव करेंगे, सेव करने के बाद कंपाइल करेंगे, कंपाइल करने के बाद इसको रन करेंगे। तो ये देखें अब हमारे पास, ये देखें अब ये खिचड़ी सी बन गई है, लेकिन मैं आपको इसको कर देता हूँ। इसको कैसे करेंगे हम, ये देखें अब एंड पे जाके जब ये प्रिंट हो जाएगी, मैं यहाँ पे सी आउट कर देता हूँ, ठीक है, सी आउट, सी आउट एंडल कर देते हैं। एंडल क्या होता है पता है आपको, एंडल होता है नेक्स्ट लाइन के लिए, ठीक है, नेक्स्ट लाइन। अब ये यहाँ लाइन पे ब्रेक, जैसे ये लूप सारी प्रिंट हो जाएगी इसके बाद लाइन ब्रेक करेगा, नेक्स्ट लाइन पे जाके ये वैल्यूज ले जाएगा, ठीक है, उसको। तो वहाँ पे ये चीज़ें आ रही थी और इसके ऊपर भी हमने एंडल एंड पे ये लगा तो हुआ है, यहाँ पे, यहाँ पे एंडल भी लगा के चेक बता देता हूँ आपको, एंडल किस तरह आप लगाते हैं। ये देखें कंपाइल किया और मैं इसको रन आउट करता हूँ, चेक करें आप देखें कैसी वैल्यूज़ अच्छी, अ, शो हो रही हैं पूरे एक तरतीब के साथ। ओल्ड वैल्यू ये आपको पता ही है, ये भी आपको पता है। अब देखें ये अरे पहले शो हो रही है हमें अपडेट करने से पहले, ये आफ्टर अपडेट है। अब इतनी आपको समझ आ चुकी होगी ये क्या चीज़ है। तो ये गाइस ये चीज़ होगी। अब हम करने वाले हैं नेक्स्ट एग्जांपल इसकी, ठीक है। अरे का नेक्स्ट पार्ट करने वाले हैं, वो करते हैं और एक और एग्जांपल देखते हैं, फिर हम लूप्स के देखेंगे दो तीन एग्जांपल। अब नेक्स्ट एग्जांपल हम देखनी क्या है, वो ये है कि हमने यूज़र से इनपुट लेनी है। यूज़र से इनपुट लेंगे कि भाई वो जब यूज़र इनपुट लेता है अरे का, तो एक साइज़ लेगा। सपोज एक क्लास है, क्लास स्टूडेंट्स है, स्टूडेंट्स क्या करते हैं, सपोज हमने एक टेन स्टूडेंट्स की क्लास है, हमने साइज़ डिक्लेयर कर दिया भाई क्लास के अंदर टेन स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। उसके बाद हमने उसके वैल्यूज़ ले ली, उनकी वैल्यूज़ लेने के बाद उनको हमने प्रिंट आउट भी करवाना है, सही है। तो आगे हम ये नेक्स्ट करने वाले हैं। तो ये लेक्चर यहीं तक है, क्योंकि ये वीडियो थोड़ी काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो इसको हम डिवाइड कर लेते हैं तीन पोर्शंस के अंदर। चलें गाइस, ये अब नेक्स्ट वीडियो पे हम मूव करते हैं।